लख़ःब बटश्र खीर रोजगार दिये जाने का लक्ष जिला उध्योग केंद्र दौरा निरधारिद किया गया है अल दौनी इस्थित जिला उध्योग केंद्र के महाप्रबंदk विपिन कुमार ने बताया कि केंद्र सरकार दौरा चलाई जा रही पर्धान मंत्री रोजगार स्वरोजगार योजना और राज्य सरकार दोरा चलाई जा रही मुख्य मंत्री स्वरोजगार योजना के तहट लगभग 30,000 लोगों को इस वर्ष स्वरोजगार से जोडने का लक्ष रखा गया है जिसमें लगभग 6 करोड रुपे की सबसीडी दिये जाने का लक्ष है महापरपंदक वीपिन कुमार ने बताया कि जिले का कोई भी युवा यदि स्वरोजगार करना चाहता है तो वह दतकाल जिला उद्योप केंदर से संबंदित स्वरोजगार हेतू आवेदन कर सकता है जिससे कि उनको सबसीडी यूप तो इरेंड दिया जा सके बिगत वर्ष की भाती हमारे पास इस वारस भी प्राधान मंत्री रोजगार सरजन कारिकर्म PMEGP के MSY के मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना के इसके अलावा नैनो MSY के लक्ष प्राप्त हो चुके हैं प्रधान मंत्री रोजगार सरजन योजना में हमें 137 यूनिट के अगेंस 4 करोड 13 लाग की मार्जन मनी एवं जिसमें 1096 का रोजगार लक्ष रखा गया है जैसा कि हमारा अप्रेल माई जून प्रथम हमारा क्वाटर बीच चुका है उसके में हमने 197 एप्लिकेशन बैंकों को भेज चुके हैं हम खादी आयोक का 174 का रोजगार का लक्ष हमारा प्रथम क्वाटर में प्राफ्ट हो चुका है और इसके साथ ही हमने DIC टीम ने जिलादियाकारी मोहदेसे के निरदेशन में हमने जहां हम इंट्रिव्य कराने के साथ साथ कैम कराने के साथ साथ एप्लिकेशन बैंकों को भेज रहे हैं वहीं बैंकों के सीनियर ऑफिसर रीजनल मैनेजर से मिलकर इन एप्लिकेशन जो लंबित हमारी एप्लिकेशन जो बैंकों को चली गई है उस पर काम करना पुने शुरू कर दिया है अभी तक हम लोगों ने जनपद में 18 कैम्प पूरे करा चुके हैं इसी तरह MSY के 500 के लक्ष के अगेंस्ट हम लोगों ने 49 एप्लिकेशन हमारी बित्रित हो चुकी है जिसमें 122 लाग का हमारे मार्जिन मनी है और 161 लोगों को रोजगार का लक्ष प्राप्त किया है तीसरी स्कीम जो अभी बरत्मान में हम लोग जिसमें कैम्प करा रहे हैं जिसमें 900 का लक्ष हमें सासन से प्राप्त हुआ था जिसमें उड़न्चास एप्लिकेशन हमने बित्रित करवा दी गई है और साथ ही अगले क्वार्टर में हम लोग जुलाई अगा सितंबर वाले क्वार्टर में कोशिश करेंगा हमारा लक्ष प्राप्त हो जाए धन्यवाद